असामलेकूम, कैसे हैं, आप सब इमीद करती हैं, आप सब खेरे से होंगे, आज जो बीटिप मैं आपको बताऊंगी, वो है आपके वेट किसे लेटिप, अगर आपका वेट जो है बहुत इंक्रीस हो चुका है, और आपनी वेट को आपका ना चाहती है, तो ये परफेक्टल बीटिप आपके लिए है, बीटिप को बताने से पहले, अगर आपने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया, तो मेरी वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राब कर लें, और बैल आइकन को क्लिक कर लें, तांके आपको मेरी लेटेस वीडियो मिलती रहें, चलें चलते हमें कपरों के फिटिंग में आती है जो हमें चाहिए होती है और कभी हम इसको खुलवाने में और कभी फिटिंग करवाने में लगे रहते हैं तो यह तिप जम आपको बताऊंगी आपने से लाइगर यूज करना है क्योंकि यह आपका दिनों के अंदर बहुत जदी से वजन कम करेगी क्योंकि मैं आपको बताऊंगी इसके डिफर्ट पैनिफिट्स तांके आप इसको यूज करें और उससे वाइदा हांसिल कर सकें चलते हैं आपे ब्यूटीब की तरफ जो कि है सॉंप सॉंप आप में लेनी है क्योंकि जब हम अपने वेट को कम करना चाहरे होते है तो इसका मतलब यह होता है कि हमें फाइबर चाहिए होता अपनी बोड़ी के अंदर तांके जो हमारे जो फैट है वो बंट होना होता है और वह हमारे बोड़ी सीटर्य नहीं हो रहותी जैसे बोड़ी का चच्छी होना स्रूरह होती है एंदर कि बहुत जाए जाता है आप पूरी बोड़ी dal के टो की मेट को डिसोल करने के लिए आपके करता है यह fat storage को कम करता है जहां पर इससे fat storage को कम किया है यानि आपकी fat को melt करना स्टार्ट किया है साथ ही vitamins और minerals को ब्रॉप्षन कराना शुरू किया है ताल कि आपके जब बागी बागी मसंजरें वह weak ना हो जाए बैसिकली हम काफी तक क्या होते है फुल vitamins and minerals ले रही होते हैं लेकिर हमारी बोड़ी को फील नहीं हो रही होता है उसकी वज़ा ही ही होती है कि हमारी बोड़ी में जजब नहीं हो रही होते है जैसे हम सौफ का पानी को यूज करेंगे और सौ मौफ बैसिकली इसके यह लिचिन फाइबर पाया जाता है इसके अंदर anti-microble property होती है anti-fungal property होती है जिसके जासे क्या होता है यह आपके ब्लोटिं को कुंट्रोल करता है आपके पेटने गयास को कुंट्रोल करता है और आपको digestion को इंप्रूव करता है बेसिकली जब खान जाता है वो तुमाम चीज़े में मिल नहीं नहीं होती है और हमारे कुटे मारे डिजेशन से ही नहीं होता है जब हमारे जिसन के अंदर को चीज जाती है उसका breakdown सेत्री कैसे नहीं होगा हमारा मेरा उसे हजब नहीं करेगा सेत्री कैसे तो हमारे पूरे body parts को तुमाम ingredients नहीं जो को चाहिए होगे तो क्या होगा जब आपके डिशेशन से नहीं होगी तो वही चीज जो है जो के वाटमीज और मिर्रोस की फोर में हमारे डिफ्रेंट बोड़ी पार्ट पर जाना चाहिए था वो फैट की शेयर करके फैट पाइलप करना शुरू कर देती है यहीं वेदा क करेगा खाने को सहीतर से हजब नहीं करेगा और वो फैट की फोर में आपके डिफ्रेंट बोड़ी पार्ट पर जाएगा और आपका बेट इंक्रीस हो जाएगा और आप मोटे लगेंगे अब आपने क्या करना है आपने सॉंफ लेनी है क्यूंकि सॉंफ लेनी है क्यूंकि स जारेस 특्तार नहीं करते हैं आपकशनी क्या है अ अपने और और अपने क्या लिल स्वानिक हो लेनारे जाते हैं, और अरड मेशी नारे? सब्सक्तरी द्रकंपरु सून्वाडम करोаша लेकर लुदा एक।ल फानी डालधे है यानि पानी को निधार लेना है और पानी को आपनी पी लेना है निहारमू यह बहुत ज़दा एफेक्टिव रहता है सौंफ को यूज नहीं करना है जिस पानी को अपनी को पानी को तो पानी आ जाएगा और सौंफ जब आप उसे पहंग दे और पानी को आपनी निहार मु पी लेना है और उसके बाद आपने 30 मेर के बाद आप अपना ब्रेकफास्स करेंगी यह बहुत ज़दा एक रहता है आपने से ज़रूर यूज करना है और डिली यूज करना है आपको वीच के अंदर ही अपने कमर के इंचिज अपने पासु आम चीज कम होते में नजर आएंगे आपको प आपको डिजायर रिजल्ट नहीं मिल चाते आपको आज की मेरी वीडियो कैसे लगी है आपने कमेंड बोक्स में मुझे ज़रूर बताना है और अगर आपने मेरी वीडियो का भी तक लाइक नहीं किया तो मेरी वीडियो को लाइक कर ले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले औ और आपने दोस्तों के साथ और फैमिली के साथ ज़रूर शियर करें इसके साथ ही मुझे अजास्त दे आपने द्वावे मुझे यार रखेगा